हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको छियासठवीं बीपीएससी का Cut off है जो कि कितना जाएगा कैटेगरी वाइज और किस विषय से कितना क्वेश्चन आया है, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो Cut off छियासठवीं BPSC Pre Exam सत्ताईस बारह का क्या रहेगा? जनरल मेल आपको संतानवे से सौ, जनरल फीमेल अठासी से नब्बे, ई डब्ल्यू एस मेल पंचानवे से संतानवे, ई डब्ल्यू एस फीमेल है जो कि छियासी से अठासी, बी सी मेल चौरानवे से छियानवे, बी सी फीमेल चौरासी से छियासी, ई बी सी मेल नब्बे से बिरानवे, ई बी सी फीमेल बिरासी से चौरासी, एस सी मेल अठासी से नब्बे, एस सी फीमेल अठहत्तर से अस्सी, एस टी मेल छियासठ से अड़सठ, एस टी मेल अस्सी से बिरासी, डी क्यू मेल पचहत्तर सतहत्तर, स्वतंत्रता सेनानी चौहत्तर, बी सी लेडीज पचहत्तर। तो ये है जो कि आपके कट ऑफ्स में रहेंगे। अभी हालांकि आप किसी से पूछेंगे तो कोई 110 से कम नहीं बताएगा, क्योंकि शुरुआती दौर में सबको लगता है कि 110 से कम नहीं आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। चार बीपीएससी से संतानवे और छियानवे ही कट ऑफ गए, तो इसी के राउंड भी इस बार लगे। लेकिन अभी कोई भी किसी भी सूरत में कोई 110 से कम नहीं बताएगा Cut off, क्योंकि शुरुआत में हर बार ऐसा ही होता है, 110 Cut off बताया जाता जाता है 97। तो सबसे 97 से 100 अगर आपका जनरल मेल में है तो आप है जो कि मेंस की है जो कि तैयारी कर सकते हैं। उसी तरह ई डब्ल्यू एस मेल में पंचानवे संतानवे उसी का राउंड रहेगा, बी सी मेल का चौरानवे, मतलब एक तरह से कहें तो पिछली चार बीपीएससी की तरह ही इस बार भी Cut off जाएगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस जो है जो कि टफ थे और थोड़े बहुत आसान थे, तो उसी को लोग शुरुआती दौर में बहुत आसान क्वेश्चन समझ जाते हैं, तो उसमें घबराने की बात नहीं है। और क्वेश्चन क्या क्या था इसमें, डेढ़ सौ क्वेश्चन था इसमें विषयवार भी नहीं, तो भूगोल के तेरह प्रश्न थे, इतिहास के अड़तीस, नागरिक के आठ, विज्ञान के जो कि तीस, करंट अफेयर्स के अड़तीस, गणित के दस, अर्थव्यवस्था के तीन, बिहार स्पेशल के दस क्वेश्चन, लगभग इसी के राउंड थे, दो, एक दो इधर उधर हो सकते हैं। तो ये थे प्रश्नों का मतलब सबसे ज़्यादा जो वैल्यूएशन इस बार था अगर कहें तो इकोनॉमिक्स में भी जो पूछा गया था एक तरह से करंट अफेयर्स ही था, तो करंट अफेयर्स का बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन था। मैं बार बार पिछली बार भी कह रहा था कि बीपीएससी में है जो कि सिर्फ करंट अफेयर्स, अगर आप अन्य विषयों की करें तो चल सकता है, लेकिन करंट अफेयर्स जिनकी अच्छी तैयारी थी उनके रिजल्ट होने की ज़्यादा संभावनाएं हैं, और जिनकी एवरेज थी उनके चांसेस फंसने के ज़्यादा हैं। और क्योंकि कट ऑफ्स आपने देखा है कि लास्टली जो कि काफ़ी है जो कि कम हो जाता है शुरुआती दौर में जो कि होता है, और उसमें है जो कि और जनरल जहाँ तक बात है कि इससी फीमेल्स की कट ऑफ इतनी, क्योंकि आपने देखा होगा कि इससे पहले जब शुरुआत में जब महिला रिजर्वेशन लागू किया गया था तो काफ़ी है जो कि कम कट ऑफ गया था फीमेल का, लेकिन उसके बाद जैसे जैसे बीपीएससी प्री होना शुरू हुआ तो कट ऑफ जो कि बढ़ने लगे। तो ये कट ऑफ है जो कि फीमेल के लिए भी आपको आसान नहीं होने वाला है, 88 से 90 है जो कि जा सकता है।
जहाँ तक बात है आंसर की मिलाने तो आप अन्य सोर्सों से भी मिला सकते हैं। और इसका आंसर की है जो कि आपको एक सप्ताह के अंदर है जो कि जारी, और इसका रिजल्ट भी है जो कि आपको जनवरी लास्ट में आ सकता है, क्योंकि मार्च में जो कि मेंस की है जो कि कैलेंडर में जा, तिथि जारी किया गया, तो आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है। तो सेफेस्ट स्कोर यही है, लेकिन अभी शुरुआत में भले ही लोग कहें कि ये सेफेस्ट स्कोर नहीं है, लेकिन फाइनली जब B F B P S C का जब आंसर किया आएगा तो आपको पता चलेगा कि यही कट ऑफ है जो कि फाइनली आया है। और क्योंकि बहुत सारे अभी क्वेश्चन है जो कि कन्फ्यूजन में चल रहे हैं और बहुत सारे जगह मिले नहीं, अब तो धीरे जितनी लेट होगी उतनी है जो कि शुद्धता है जो कि बढ़ती जाएगी। और बिहार स्पेशल की बात करें तो इसमें ज़्यादातर क्या थे, भूगोल के क्वेश्चन ज़्यादा थे और अर्थव्यवस्था में कुछ करेंट अफेयर्स पर ज़्यादा थे। गणित भी मिला जुला कर है जो कि काफ़ी आसान ही था और बहुत ही आसान नहीं था, लेकिन लगभग आसान ही था। दस में है जो कि आप आठ सात बना सकते हैं। विज्ञान का लेवल थोड़ा सा अपेक्षाकृत है जो कि हल्का इस बार बढ़ा है तीस क्वेश्चन में। नागरिक भी है जो कि थोड़ा सा स्टैंडर्ड रहा है। इतिहास का जहाँ तक सवाल है कि इतिहास विषय है जो कि इसमें क्या पूछा गया, तो इतिहास भी है जो कि थोड़े से टिपिकल किया गया है और भूगोल भी मिला जुला कर ठीक। तो कहीं ना कहीं है जो कि करेंट अफेयर्स ही है जो कि बहुत बड़ा रोल है जो कि ये पूरे कट ऑफ्स पर निभाएगा। और फाइनली जब आपके बीपीएससी का जब आंसर किया आएगा तो फाइनली यही स्कोर रहेगा, 97 से 100 ही कट ऑफ जाएगा। और जिनका अभी 110 के आसपास आ रहा है वो फिर जाएंगे 100 पर चले जाएंगे, और यही है जो कि फाइनली कट ऑफ हर बार होता है। और जिनके अभी 90 से 100 आ रहे हैं, अभी जो शुरुआती बहुत सारे क्वेश्चन पर कन्फ्यूजन रहते, कहीं कुछ आंसर दिया हुआ है तो कहीं कुछ आंसर दिया हुआ, तो वो है जो कि मतलब अभी जमे हुए हैं, लेकिन अभी खतरा बना हुआ रहेगा। अगर हो सकता है कि सही आंसर आने के बाद अगर आप 97 98 जनरल में चले गए तो फिर आपके सिलेक्शन हो सकते हैं। जो 110 वाले हैं वो 100 पर गिरेंगे और जो एक सौ बीस पंद्रह बीस कर रहे हैं वो 104 5 पर आएंगे। तो यही हालात है जो कि हर बीपीएससी में रहा और उम्मीद है कि इस बार भी कट ऑफ से कि उसी के राउंड भी घूमेगा। और रिजल्ट कितना दिया जाएगा, क्योंकि लगभग पाँच साढ़े पाँच सौ के साढ़े छः सौ के लगभग है जो कि सीटें हैं, तो उसके अनुसार है जो कि लगभग आठ से नौ हज़ार की रिजल्ट है जो कि आएंगे। तो इसी अपडेट के साथ धन्यवाद।